भगवान विश्णू के छटे अफ़तार परशुराम जी के बारे में उनका जन रिशीद जम दगनी और रेनुका देवी के यहां पुत्रिष्टी यग से प्रसन देवराज इंद्र के वर्दान से हुआ था वो नारायर के अवशिश अफ़तार थे प्रणाम मुनिवर मेरा नाम सहस्तर अर्चुन है मैं शिकार करते करते भटक गया हूँ और यहां तक पहुच के आ हूँ क्या मैं आपके आश्रम में थोड़े समय विराम कर सकता हूँ आपका स्वागत है राजन रिशी जमदगनी ने राजा कास नहपूर आदर सतकार किया उनके पास कामधेनु गाई थी उसी गाई के गुरस के भंडार से रिशी सबकी आव भगत कर दे थे जब राजा सहस्तर अरजन ने वो गाई देखी तो उनके मन में लोब ने जन लिया और एक दिन वो गाई को छल से चुरा ले गए परशुराम जी को ये बात पता चल गए उस धूर्थ राजा ने मेरे पिता के सदकार का ये बदला दिया मैं राजा से काम धेनू को लेकर ही वापस लोटूंगा परशुराम राजा सहस्तर अरजन के पास कए राजन मुझे काम धेनू वापस कीजे अन्यथा परणाम अच्छा नहीं होगा इसके लिए आपको मेरे साथ युद करना होगा मनिवर अचित है राजा सहस्तर अरजन और परशुराम जी का खमसान युद हुआ परशुराम परशुराम जी का खमसान युद करना होगा अग्रता है चतुरो वेदाः पुष्णता हा सहरं दनो इदम् राम् हम इदम् शान्त, हाग् तहां चतुरु विता हम पुस्न तहा सचनं दनु इदम् राम् हम इदम् शान्त, हम् जापा दपी शाना दपी आपो, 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 आपट भजब शवस्ता ये दमा हो को तरह हमाल टाहि जा तुलक त deed हमाल यहा जा जा जा, जा जार हमाल घा जा तरह लिदे जा पल पल भाल सजय रम्दनों सजय रम्ध मिदम्ध में इतक शयानाठ म अप्रिष ऎरे जा नाधा मैं आल्या नहीं ना सन cuma सण अख्ड़ा तो है इतक श्रवल्या विजर दार तालिया विजर दाम्धा भाद पिछराद भी कद्धार चतुर्पेदा अभूṣ्टम्ठा सशरंद लूँ और इतंग राम्धा अंडितं शांद पिछराद भी झाल झाल